हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं दो स्टॉक के बारे में, अदानी ग्रुप के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे और यहाँ पे हम बात करेंगे yes bank के बारे में। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो yes bank का एक जो पुराना केस चल रहा है राणा कपूर वाला, उस पर बहुत बड़ा खुलासा निकल गया है, जो कि मैं आपको यहाँ पे इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूँ। साथ के साथ हम यहाँ पे देखेंगे कि फिच की तरफ से एक बड़ा बयान है जो कि पूरी तरीके से अदानी ग्रुप के फेवर में नजर आ रहा है और साथ के साथ एलआईसी को बहुत बड़ा प्रॉफिट हुआ है, जिसको यहाँ पे क्रिटिसाइज किया जा रहा था कि जो इन्वेस्टमेंट उन्होंने किया है उससे पैसा डूब जाएगा और आरबीआई की तरफ से बहुत बड़ी राहत जो है वो दी गई है। यानी कि बहुत सारी अपडेट्स हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले आज के मार्केट सिनेरियो के बारे में अगर हम यहाँ पर देखें तो आज मार्केट में एक बारी फिर से आपको गिरावट का ही सिलसिला देखने को मिला। कल भी आपको मार्केट में गिरावट ही देखने को मिली थी, लेकिन आज उतनी गिरावट नहीं थी, लेकिन फिर भी मार्केट जो है वो नेगेटिव ही देखने को मिला। करीबन 111 पॉइंट्स का डाउन साइड मूवमेंट निफ्टी 50 में और 300 से ज़्यादा 350 के आसपास का मूवमेंट जो है वो सेंसेक्स में आपको यहाँ पे देखने को मिला है। डायरेक्टली अगर मैं आपको यहाँ पे अदानी के स्टॉक्स के परफॉर्मेंस के बारे में दिखाऊं तो आज मोस्टली जो स्टॉक्स थे वो गिरावट का ही मूवमेंट दिखाते हुए नजर आ रहे थे। यानी कि अदानी पावर में लोअर सर्किट लग गया पाँच परसेंट का, क्योंकि अगर आप देखोगे तो कल भी मैंने न्यूज़ बताई थी आपको कि अदानी के दो स्टॉक को यहाँ पे एएसएम लिस्ट में डाला गया है। अदानी विलमार में भी आज अगर आप देखोगे तो पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लग गया, लेकिन ऐसा नहीं था कि आपको एंट्री एग्जिट का मौका नहीं मिला हो, पूरे दिन मौका था। लास्ट में आके अगर आप देखोगे तो पाँच परसेंट का जो है वो लोअर सर्किट लगा है। अब सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे फिच की तरफ से जो एक बड़ा बयान निकल के आया वो बताता हूँ। अदानी की इस कंपनी पर फिच को जबरदस्त भरोसा, रेटिंग एजेंसी ने कहा 2030 तक नहीं है टेंशन। जो फिच रेटिंग हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जब निकल के आई थी तब इनका बयान कुछ और था, और अब जब सारी चीज़ें सही नज़र आ रही हैं तो अब इनका बयान जो है वो अलग नज़र आ रहा है। फिच रेटिंग ने सोमवार को कहा कि अदानी ग्रुप के लेखा में गड़बड़ी का आरोप लगाने वाले हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का कंपनी के फाइनेंशियल्स की लागत पर कम समय के लिए सीमित असर पड़ा है, लेकिन आने वाले टाइम में इसका कोई भी बहुत बड़ा असर नहीं पड़ने वाला है। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो जो कंपनी है यानी कि अदानी ग्रुप है वो बहुत ही शानदार रिकवरी जो है वो आने वाले टाइम में दिखाने वाली है। तो ठीक है, यहाँ पे फिच की रेटिंग की तरफ से भी एक अच्छा बयान निकल के आया है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि जो एलआईसी ने अगर जैसे केवल आज के दिन भी अगर एलआईसी ने यहाँ पे बिकवाली करी होती तो उनको ग्यारह हज़ार करोड़ का प्रॉफिट हो रहा होता, ग्यारह हज़ार करोड़ का केवल और केवल अदानी के स्टॉक्स अगर बेचे होते तो। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे जो करंट वैल्यूएशन है, अगर आप देखोगे जो टोटल वैल्यू थी परचेज के टाइम पे, वो अगर आप देखो तो यहाँ पे तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस करोड़ है और आज के टाइम पे अगर आप देखो इकतालीस हज़ार सत्तासी करोड़, फोर्टी वन थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा की वैल्यू हो गई है। बाइफर्केशन आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि एसीसी, अंबुजा सीमेंट और बाकी के जो रिमेनिंग अदानी के स्टॉक्स हैं उनमें कितना कितना वैल्यू है। लेकिन यहाँ से एक चीज़ ये समझ में आई कि जब भी आप कोई भी डिसीजन लेते हो, मतलब आप एक जस्ट न्यूज़ को लेकर जो भी बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं उनको भी ब्लेम करना स्टार्ट कर देते हो, तो मेरे ख्याल से पहले रिसर्च जो है वो पूरी करनी चाहिए, उसके बाद ही किसी चीज़ पर बयान देना चाहिए। वहीं अगर आप देखो तो यहाँ पे I T A T की तरफ से जो बड़ी रिलीफ मिली है अदानी पावर को, यहाँ पे पार्शियल टैक्स रिलीफ दिया गया है अदानी पावर को। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि ओवरऑल जो चीज़ें हुई हैं वो अब धीरे-धीरे करके ही सही, लेकिन अदानी के फेवर में आना स्टार्ट हो चुकी हैं। सरकार ने भी अपनी तरफ से जवाब दिया है। हिंडनबर्ग ने अदानी ग्रुप की कंपनी पर स्टॉक मैनिपुलेशन और अकाउंटिंग फ्रॉड का आरोप लगाया था, जिससे अदानी ग्रुप से इनकार किया था। सरकार का कहना है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का सिस्टमेटिक लेवल पर कोई असर नहीं हुआ है। वित्त मंत्रालय में लोकसभा में जानकारी की सरकार ने अदानी ग्रुप की कंपनीज पर लगे आरोपों की जांच के लिए कोई कमेटी नहीं बनाई है। यानी कि अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सरकार को पूरी तरीके से भरोसा है और ऑलरेडी अगर आप देखोगे जो सेबी वगैरह इन्वेस्टिगेशन कर ही रही है, वहाँ से भी उन्होंने मोस्ट ऑफ the time अगर आप देखो तो क्लीन चिट जो है वो दे दी है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखते हो तो ओवरऑल जितनी भी अभी न्यूज़ निकल के आ रही है अदानी ग्रुप के लिए, सारी की सारी यहाँ पे आपको पॉजिटिव नज़र आ रही है। कल का माहौल जो है वो अदानी ग्रुप के लिए पॉजिटिव बन सकता है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। अब बात कर लेते हैं yes bank के बारे में। तो yes bank में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आ, सीन ऐसा ही है कि कल के दिन बड़ी गिरावट थी, आज के दिन एट पार जैसी सिचुएशन है, यानी थोड़ी बहुत ही माइनस ही गिरावट थी, करीबन पॉइंट थ्री टू परसेंट की, और पंद्रह रुपये साठ पैसे पर शेयर जो है वो आज के दिन क्लोजिंग देते हुए नजर आया है। आज वॉल्यूम देखोगे तो 22 करोड़ के आसपास था, लेकिन कल हुई थी इसमें भारी खरीदारी, बिकवाली नहीं खरीदारी, पैंसठ करोड़ के आसपास का वॉल्यूम है। अब यहाँ पे बल्क डील्स हुई हैं, ब्लॉक डील्स हुई हैं, वो मैंने पहली वीडियो में जो yes bank की बनाई है उसमें डिटेल में डिस्कशन किया है, जाके आप देख लेना इस वीडियो के बाद। आज के दिन भी अगर आप देखोगे तो yes bank नेगेटिव मूवमेंट के बाद भी वॉल्यूम टॉपर में नंबर वन पर रहा, दूसरे नंबर पर जी टी एल इंफ्रा, तीसरे नंबर पर पीएनबी और चौथे नंबर पर ब्राइटकॉम ग्रुप आपको नज़र आया। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे कुछ चीज़ें निकल के आ रही हैं, जैसे ब्रोकरेज फर्म का yes bank को लेकर रुझानों की बात करें तो टॉप हंड्रेड कंपनीज में सबसे कम कवर होने वाले स्टॉक्स में शुमार है। यानी कि yes bank को अभी बहुत सारे लोग जो हैं वो कवर ही नहीं कर रहे हैं। आप जितनी भी मैं वीडियोस बनाता हूँ उसमें भी अगर आप देखोगे तो जो गिने चुने लोग हैं, जैसे कि जी सी एल सिक्योरिटीज़ के सी ई ओ हैं या फिर प्रॉफिट मार्ट के सी ई ओ हैं, ये लोग कॉन्टीन्यूसली इसको कवर करते हैं। लेकिन जो और लोग हैं जैसे कि एम के ग्लोबल, जो दस रुपये के टारगेट देके गायब हो जाते हैं, फिर उसके बाद जब भी चीज़ें सही भी होती हैं तब भी उस चीज़ को कवर नहीं करते हैं। और उसके बाद अभी तक जो रिकमेंडेशन है वो यहाँ पे बाइंग की तो बिल्कुल भी नहीं है, होल्ड की रिकमेंडेशन निकल के आ रही है। प्रमोटर्स बेच सकते हैं हिस्सेदारी, बहुत बड़ी न्यूज़ है। यहाँ पे आप देखो रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि yes bank में तीन वर्ष का लॉक इन पीरियड खत्म होने के बाद भारतीय स्टेट बैंक जैसे लेंडर अपनी हिस्सेदारी बेचेंगे, जो कि अभी तक तो देखने को नहीं मिली है। और ये कब बेचेंगे क्या बिल्कुल सिनेरियो पहली वीडियो में आप जाके देख लेना, और डेट के हिसाब से मैंने पूरी तरीके से आपको बताया। हालांकि तुरंत ऐसा करने की योजना नहीं है, हिस्सेदारी बिक्री कई चरणों में की जा सकती है, इस वजह से शेयर में बिक्री की संभावना बनी हुई है। एसबीआई के नेतृत्व में आठ लेंडर ने yes bank में दस हज़ार करोड़ रुपए के फंड का निवेश किया था और फिर यहाँ पे अब जो है वो तीन साल का लॉक इन जो है वो ख़त्म हो चुका है। अब ब्रोकरेज हाउसेज क्या बोल रहे हैं, तो H D F C securities ने कहा है कि स्टॉक चौदह रुपये के अपने महत्वपूर्ण समर्थन स्तर के करीब गिर गया है। वर्तमान स्थिति को देखते हुए हम इस पॉइंट पर खरीदने की सलाह बिल्कुल भी नहीं देंगे। और वहीं मोतीलाल ओसवाल ने भी कहा है कि अभी बाजार में गिरावट है और इस स्टॉक में भी ऐसा ही है, फिलहाल yes bank की स्पष्टता होने तक का इंतजार बेहतर है। ठीक है, तो यहाँ पे पूरी तरीके से बताया गया है कि आपको अभी हड़बड़ाहट में बाइंग नहीं करनी है, चाहे इससे थोड़ा और ज़्यादा गिर भी जाए, क्योंकि चीज़ें थोड़ी सी अगर सामने आ जाएंगी कि कौन बिकवाली कर रहा है, कौन इसमें रह रहा है, कौन रिटेन हो रहा है, तो डेफिनेटली एक पिक्चर क्लियर हो जाएगी और यहाँ से आने वाले टाइम का जो एक्सपेक्टेशन है, जो प्रेडिक्शन है, वो भी ईजी हो जाएगा। तो ओवरऑल बिकवाली नहीं करनी है, सेलिंग नहीं करनी है, बाइंग नहीं करनी है, पोजीशन को होल्ड करना है, यही रिकमेंडेशन निकल के आ रही है। बाकी आप अपने ओपिनियन कमेंट में जरूर शेयर करिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।